अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to another new video. So guys, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर कोई आपको तकलीफ़ देता है, आपका दिल दुखाता है, आपकी इंसल्ट करता है, आपको बुरा भला कहता है, आपको ताने मारता है, आपको बातें करता है, मतलब किसी भी किस्म का आपको Hurt देता है, तकलीफ़ देता है, तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए, आपके इस प्रॉब्लम का सलूशन मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस बनाता रहता हूँ। चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आपने ये देखना है कि जो बंदा आपको तकलीफ़ दे रहा है उसके साथ ताल्लुक़ तोड़ने से आपको कोई फ़र्क पड़ रहा है या नहीं। अगर आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, आपकी वैल्यू में कोई कमी नहीं हो रही, या आपको ये लग रहा है कि यार इसके साथ बाद में कोई काम नहीं पड़ने वाला, तो यार उसको टांग मारो, फारग करो, उसके साथ ताल्लुक़ ख़त्म करो, उसको कहो चल निकल, तंग किया हुआ था तूने, उसे जान छुड़ा लो। एक तो सिंपल ये रास्ता है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार इसके साथ ताल्लुक़ बना के रखना है, इसके साथ काम पड़ सकता है, या कोई ऐसे मामलात हैं कि उससे ताल्लुक़ तोड़ ही नहीं सकते, उसके साथ ताल्लुक़ रखना मजबूरी है, तो इस सिचुएशन में यार आपके पास दो तीन रास्ते हैं। पहला स्टेप तो आपको ये करना है कि वो आपकी इंसल्ट कर रहा है, आपको उस जैसा नहीं बनना, आपको बड़े प्यार के साथ, बड़े तरीके के साथ, क्योंकि आप उसके साथ ताल्लुक़ रखना चाहते हैं, उससे बात करो, उसको बताओ कि यार मेरी ये प्रॉब्लम है, आपकी वजह से मुझे तकलीफ़ हो रही है, आप ऐसा ना करो। आप बंदा देख के कि वो किस सिचुएशन का बंदा है, किस हिसाब का है, उस हिसाब से आप उससे बात करें। अगर वो आपकी बात समझ पाता है और नेक्स्ट टाइम आपको तंग नहीं करता, यानी कि आपको तकलीफ़ नहीं देता, तो गुड है। यानी कि कोई ख़ानदानी बंदा होगा तो वो समझ आएगा बात। अगर कोई ख़ानदानी बंदा नहीं है, वो ये आपकी बात नहीं समझ पा रहा और अगेन आपको तकलीफ़ दे रहा है, तो इस सिचुएशन में मैं आपको एक पहले एक मिसाल देता हूँ, फिर बताता हूँ आपको क्या करना है। यार आप लोगों ने देखा होगा रूढ़ी पे कुत्ते बैठे होते हैं, कुत्ता जब कोई पास से गाड़ी गुजरती है उसके पीछे भागते हैं, भौंकते हैं, ऐसा ही करते हैं ना। क्या वो गाड़ी में बैठना चाहते हैं? नहीं। क्या वो गाड़ी चलाना चाहते हैं? नहीं। क्या वो गाड़ी लेना चाहते हैं? नहीं। वैसे ही भागते हैं ना, भौंकते हैं। जो गाड़ी चला रहा होता है क्या वो बंदा शीशा नीचे करके उनको कहता है कि यार पीछे ऑटो भौंको ना? नहीं कहता ना। अगर कहेगा तो लोग उसका मजाक उड़ाएंगे, यार उनकी तो ऐसी नेचर है, तू भी साथ पागल बन रहा है। इसी तरह कुछ लोगों की नेचर ऐसी होती है जो कि तकलीफ़ उनकी आदत है देना, आपको इधर तकलीफ़ दे रहे हैं, उधर जाके किसी और बंदे को तंग कर रहे हैं, तो ऐसा उनकी आदत होती है। इस सिचुएशन में आपने उनकी तकलीफ़ को फील नहीं करना, यानी कि सुना अनसुना कर दो। अगर बातें करते हैं या कोई और तरह की आपको तकलीफ़ दर्द दे रहे हैं तो उसको फील ही ना करो। आपको यार बेवकूफ़ है, पागल है, इसको इतना समझाया लेकिन फिर भी ऐसी हरकतें कर रहा है ही पागल ये, तो उसको बेवकूफ़ या पागल अपने दिल को समझाने के लिए कुछ भी कह के इग्नोर कर सकते हैं। मैं आपको एक और एग्जाम्पल देता हूँ।
ऐसे लोग सम टाइम ना हमारे फ़ायदे के लिए आते हैं। एग्जाम्पल से आपको समझ आएगी। मैं एक स्कूल में पढ़ाता था जहाँ पर मेरी मजबूरी थी पढ़ाना, तो मैं वहाँ पर पढ़ाता था। वहाँ के प्रिंसिपल जो थे ना, फजूल की इंसल्ट कर जाते थे, फजूल की बातें करते थे। मैं बैठ के पढ़ा रहा होता था तो कहते खड़े होके पढ़ाओ, तुम्हें पढ़ाना नहीं आता। अगर खड़े होके पढ़ाता था तो कहते थे यार बैठ के पढ़ाते हैं, ये क्या कर रहे हो। हर बात पे ना कोई ना कोई बात करके मेरी इंसल्ट कर देते थे। मुझे बहुत बुरा लगता था और मेरा दिल दुखता था, तकलीफ़ मुझे देते थे। तो उनकी तकलीफ़ की वजह से मैंने अपने भाई के साथ मिलके इस बिज़नेस में मेहनत की, इसको ग्रो किया और अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा अच्छा बिज़नेस ड्राइविंग का चल रहा है और यहाँ से अच्छे पैसे अर्न कर रहे हैं। दूसरे नंबर पे मैंने यूट्यूब पे सारा फोकस कर दिया और यूट्यूब पे वीडियोस बनाना शुरू कर दी, जिसकी वजह से आप लोगों का इतना ज़्यादा प्यार मिला, इतनी ज़्यादा सपोर्ट मिली और यहाँ पे भी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। अगर वो मेरी इंसल्ट ना करते तो मैं आज भी वहाँ पे जॉब कर रहा होता। उनकी इंसल्ट की वजह से मैंने वहाँ से छोड़ा और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे इतनी सी इज़्ज़त थी, इतनी सी दौलत थी, अब यहाँ पे इतना पैसा, इतनी इज़्ज़त है, सब कुछ ही ज़्यादा हो गया। तो अगर आपकी लाइफ में कोई आपकी इंसल्ट कर रहा है, आपका दिल दुखा रहा है, आपको बुरा भला कह रहा है, तो उसको इसी तरह एक्सेप्ट करो कि यार ये शायद मेरे फ़ायदे के लिए ही आया हो, तो आपको वो तंग करता रहेगा। लेकिन अगर आप अल्लाह पर यकीन रखेंगे तो अल्लाह ताला की तरफ से आपको कोई ऐसा रास्ता मिल जाएगा जो आपके फ़ायदे के लिए होगा। अगर आप वो आपको तंग कर रहा है, आपको भी उसको तंग कर रहे हैं, आप भी उसको पेन दे रहे हैं, आप भी उसको Hurt कर रहे हैं, तो इस तरह आप में और उसमें क्या फ़र्क रहेगा। आपने अच्छा बनना है। वो तो अपनी दिखा रहा है असलियत, अपना सब कुछ दिखा रहा है, अपने माँ बाप को शो कर रहा है कि मैं कैसा हूँ, मेरे माँ बाप कैसे हैं, मेरे हम सब लोग ही बुरे हैं। आपने नहीं बुरा बनना, आपने अच्छा ही रहना है और पॉजिटिव रहना है और अल्लाह पर यकीन रखना है। देखना कोई ना कोई ऐसा रास्ता निकल आएगा कि आपकी लाइफ में खुशियाँ आ जाएंगी, बहुत ज़्यादा अच्छे लोग आ जाएंगे। मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस बनाता रहता हूँ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।